आतंके संगटना अलकाइदा के दिमा कहे जाने वाले और अलकाइदा के पहले लिडर ओसामा बिन लादेन के दाहिना हाथ कहे जाने वाले अल्जावीहरी को यूएसडे ड्रोन स्ट्राइक कर मारने का दावा किया है इससे पहले भी अलकाइदा के लिडर ओसामा विंगलादेन को अमेरिका ने मार गिरा है बात करें आतन के संघटनों याने की अलकाइदा तालिबान और इस्लामिक स्टेट की तो मुखे तोर पर ये सब कटरपन के जिहादी सम्हूर है जिहादी ये एक अर्मी शब्द है खेर, हाला की मौटे तोर पर बोलते हुए सब एक समान विचारधारा साजातों करते हैं लेकिन सब वास्ताव में महत्मपोर्न रूप से दिलना है इतना अधिक की तीनों समूह अक्सर एक दूसरे के साथ भिड़ जाते हैं इन तीन प्रमुक आतंकवादी संगटनों में अंतर है लेकिन ये अंतर क्या है तो चलिए मैं बताती को नमस्कार, मैं आपके साथ मुहिनी और आप देख रहे हैं The Reporter सबसे पहले तो अलकाइदा अलकाइदा एक आतंकवादी इंटरनेशनल संगटन है जो 9-11 हमले यानि की 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के वॉयल ट्रेड टावर पर हमले के बाद से पूरी दुनिया में सुर्कियों में आया था बताय जाता है कि सोवेट संग की हमलों से अफगानियों और अरब के लोगों को बचाने और उनकी मदद करने के मकसद से लादेन पाकिस्तान के पेशावर पहुँचा था भारायकर वहाँ अफगानी लोगों की साउधी से अर्थिक मदद दिलाता था अलकाइदा वहाबबाद का अनुसरन करता है जो एक सुनी इसलाम का एक चरम रूप है यानकी एक एक्स्ट्रीम रूप है एक रक्षात्मक जिहाद की अफधारना में विश्वास करता है अलकाइदा ये रक्षात्मक जिहाद की अफधारना में विश्वास करता है कहने का तात्परिया यह है कि उन लोगों से लड़ना हर मुस्लीम का दाइदवा है जो मुस्लीम या फिर इसलाम का विरोध करता है ऐसी धारना है अलकाइदा की अब बात करें तालिबान की तालिबान साल 1980 में जब सोवियत संग ने अफगानिस्तान में पौज उथारी थी तब अमेरिकाने हीस्तानिय मुजाहिदिनों को हतियार और ट्रेनिंग देकर जंग के लिए उकसाया था नतीजन सोवियत संग तो हार मान कर चला गया लेकिन अफगानिस्तान में एक कटरपंदी आतम की असांगरना तालिबान का जन्म हो लिया तालिबान इसका एक पश्टोच जबान का शब्ध है यानि कि पश्टो भाषा में छात्रों यानि कि सुडंस को तालिबान कहा जाता है तालिबान और अलकाइदा दोनों सुन्नी इसलाम की शाकाय है लेकिन दोनों अलग-अलग है उनके कई सिधानत अफगानिस्तान में पारंपारिक पश्चतुन जनजातिय जिवन शैनिस से उभुजित है साल 1996 से लेकर 2001 तक अफगानिस्तान में तालिबान शाहसन के दोरान मुल्ला उमर देश का सरवच्च धार्मिक नेदा था उन्होंने मूल रूप से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के पश्चतुन छेत्रों में शरिया कानून के माध्यम से शान्ती और सुरक्षा बहाल करने का दावा किया था हाला कि Taliban सम्भू अधकनत सक्त कानुन लागू करता है जिसके द्वारा उसके नाजरिकों को कैसे रहना चीए ये वो बताता है जिसे 10 वर्ष से अधिक उम्र की महिला को शिप्षा नहीं ले सकती वो महिला के शिप्षा नहीं ले सकती टेलिविजन या फे सोचल मेडिया पूरी तरह से प्रतिबंद लगा दिया गया है आम तोर पर तालिबान एक ग्रूप नहीं है बलकि इसके कही ग्रूप से पाकिस्तान में सबसे बड़ा और सबसे प्रभावी समूर है टीटीप यह वही ग्रूप या फिर समूर है जिसके शासन के तहर स्कूल जाने के लिए मलाला यूसुप जई की हत्या करने का प्रयास किया गया था अब बात करें इसलामिक स्टेट की स्टोकॉल्ड इसलामिक स्टेट को 2014 में मजबूती से स्थापित किया गया था मौसुल पर कबजा कर लिया गया था जब तालिबान कमांडरों नी आइस नेता अबुबख्र अलबगडादी के प्रती निश्टा की शपत ली थी बात करें तालिबान और आइस की तो दोनों सुन्नी इसलाम के चरंपन्तिरी रुपांदरों का अभ्यास करते हैं तालिबान समुह देवबंदी शाखा का एक गुरूप सिखाते हैं जवास्तों में आइस और अलकाइदा द्वारा प्रचलिक वहाबी सलाफिस्ट परंपरार के संस्क्रण से कम एक्स्ट्रिम है आइस सोचल मीडिया की ताकत का इस तरह से इस्तेमाल करता है कि यूट्यूब, ट्विटर और वाट्सेप का उपयोग करके वहाँ समुह आतनकवाद का प्रचार और प्रसार करने में सक्षम है और वहाँ कई यूवाओ को पश्चिमी संस्क्रिती के खिलाफ अपनी लड़ाई में शामिल होने के लिए उपसाता है या पिर आमंद्रित करता है अगस 2016 में यहां अनुमान लगाया गया था कि लगबक 850 ब्रिटिश नागरी का आतनकवादी संक्रितन में चामिल होने के लिए देश छोड़ कर चले गयता है तमुखे रूप से आईस, अलकाइदा और तालिबान ये तीन आतनकवादी संक्रितना जरूर है आतनकवादी जो फांडेशन जरूर है लेकिन इसके कई अन्या छोटे-छोटे गुरूप से जो आतनकवाद के लिए काम करता है जो आतनकवाद पहलाता है आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताए आगे भी ऐसे खबर देखने के लिए देश देश के अपडेट्स के लिए देखते रहिए जड़ी कोईटर